शीचतरबुज मेमोरिल फाउंडेशन बीते बारा वर्षों से दिरंतर समाजहीत जनहीत में कारेकर सम्मान हासिल कर चुका है शीचतरबुज मेमोरिल फाउंडेशन एक ऐसी समाजिक संस्था है जिसने भिलाई वासियों को अपने सेवाउं से काफी लाभानवित किया है संस्था के संस्थापक अरुन शिवास्तव जो कि सुवयम इस संस्था के माध्यम से लोगों की विपिने शेत्रों में सेवा कर सम्मानित भी हो चुके हैं संस्था के संस्थापक अरुन कुमार शिवास्तव ने ये संस्था अपने स्वर्गे पिता की सम्रिती में 12 वर्ष पूरु प्रारम की थी तब से लेकर अभी तक निरंतर सेवा कर लोगों को लाभ इस संस्था के माध्यम से वेदी रहे हैं और आपको ये भी पता दें कि चतरुपज मेमोरिल फाउन्डेशन के संस्थापक अरुन शिवास्तव संस्था के प्रती काफी सक्री हैं लोगों की सेवा तो कर भी रहे हैं वहीं वे दिव्यांगों के लिए 36 गर्ड़ दिव्यांग करकेट एसोसीशन के माध्यम से दिव्यांग लोगों को बेहतर प्रसिक्षन दे कर उन्हें मन्च प्रदान कर रहे हैं ये दिव्यांग पूरों में कई राजियों में अपनी प्रस्तूतियां दे कर मैडल भी प्राप्त कर चुके हैं संस्था द्वारा भवीशी की योजनाओं से जोकी हितकारी है इसका लाफ लोगों को पहुँचाया जा रहा है ये जानकारी संस्था की सच्ची हुव सेवा निवरित उपरांत संस्था से लाभानवित होकर यहां पर अपनी सेवाएं दे रहे राजेश कुमार ने कही है मैं जस्फीर कॉल, श्रीशे तर्विश मेंबर्णी पांडेशन के सचीव पर पर पद स्था हूँ हमारी संस्था एक समाजिक संस्था है जो विगत बारा वर्षों से लगातार भिलाई वासियों को अपनी सेवाई निशिद प्रदान कर रहे हैं संस्था द्वारा विगत बारा वर्षों से बिलाई के जितने भी सेवाग्वित परसन होते हैं उनको लाइफ सेटिपिकेट, आई टी आर और मैडिकलेंड ये सारी सुविदाय संस्था निशिल प्रदान करती है इसमें यह होता है कि अगर वो कहीं और से करवाते हैं तो उनसे इनी सब फॉर्म फिलब वगेरा के सौ से देर सो रुपे लिए जाते हैं और अपनी संस्था ये सारे चीज़े जो है पैसे नहीं लेती है निशिल ये देती है चतरगुष मवर्म फांडेशन की स्थापना ही उनके पिता के स्मरन में हुई है संस्था के संस्था पक्ष्री अलुकुमार श्रिवास्तर जी ने उनकी याद में ही ये संस्था का स्थापना किया था अपने पिता जी से मोटिवेंट होकर क्योंकि वो भी संस्ता समाजिक कारे में काफी रूची रखते थे तो उनसे ही प्रेड़ित होकर इन्होंने इस संस्ता का रिमान किया बीति दिनों में जैसे भी लार्स लेटर्स में जो हुआ था टीचर्स डी शिक्षक दिवस के अफसर पर बालोद में जो की सर का बैग्राउंड रहा है वहाँ पर उन्हें ने जाके अपने शिक्षकों का सम्मान किया वहाँ पर भी एक और संस्ता का उन्होंने अनावरण किय सहयोग एक प्रयास के नाम से जैसे जो अभी यहाँ पे मगरिल फांडेशन के तुरू हो रहा है वो अब इस चीज को और आगे बढ़ाते हुए मालोद में भी अपनी सेवाई देना प्रारम के लिए चात्सगर दिव्यांग प्रिकटे सिशिन के सर अध्यक शर चुके है औ उसमें भी पिछले आठ से दस सालों से लगातार अपनी सिवाई दे रहे हैं दिव्यांग बच्चे जो है वो खिलाडी जो अपने बाहर जाते हैं टूर्णामेंट वगेरे के लिए उनके लिए सारी चीजे अरेंज करना लोगों के पास जाना उनसे बाते करना और मंच मिलता है उनको इस सब्सक्राइब मंच मिलता है तो दिव्यांग बच्चो के लिए वो अपनी सिवाई जैसे अब तक सिर्फ लाइव सर्टिपिकेट आइटिया मडी के लिए यही सारी सिवाई हम दे पा रहे थे लेकिन अब हमारे संस्ता से एक और परसन जुड़े है जो कि भिलाइस allora सरींस से ही सेवा नेव्रत हुए है वहाँ पर इनकी सेवा थी कि जो फाइनल स्ट्लिमेंट ती ही तो वह वहाँ पर दे रहे थे सारी चीजों के अलावा अगर बैंकिंग वगर की भी कुछ इशूस हैं जैसे किसी का अकस्मिक या स्वभाविक मृत्यू होता है उसके उपरांथ वो जो दावा पत्ती होती है वो बैंक में देनी होती जिसके लिए उनको काफी परिशान होना पड़ता है वो सारी चीजें भ पर देशी यही है जैसे इस संस्था द्वारा है मतलब जैसे नीशू के सिवाई जैसे प्रदान कह जाते हैं हमारा संस्था का वो देशी यह है कि सेवा सेवा सला और समाधान इसके तहट ही हम अपन कारिक का अपना विस्पादन करते हैं इसमें जैसे कि दिव्यांगों के लिए सब नीशूल का मतलब सेवाई दे जाती है और जैसे कि जब सिक्षा से छेतर से जूड़े हुए सब विद्यारतों के लिए हमारे सेवा भ अपना इसमें जैसे कि अपना इसमें जैसे कि अपना इसमें जैसे मेरा नाम राजिश कुमार दिवांगन है मैं खुद एक सेवा नित कर्मचारी हूँ और मैं भिलाईश्री प्लांग के सेवा कर्मचारी सेवा भाग में कार रहता जहां मतलब भिलाई के भिलाईश्पास सयंद के जितने भी अधिकारी हो चाह कर्मचारी हो जो सेवा निवित होते हैं उनके फाइनल पेमेंट के संब इसके अलावा एंडिक्लेम है, इस सभी कारे उसी संस्था से होता था और उसी को मतलब उसे नुभाग द्वारा किया जाता था और उसी नुभाग में सुरू से ही वहाँ ही 27 साल से सिवाएं दिया हूँ, और वहीं से ही मैं सिवानिक्त हो चुका हूँ और मैं चाहता हूँ कि अपनी सिवाएं इस संस्था के माध्यम से, उनके लिए अपने साथियों के लिए जो सिवा नित होने जा रहे हैं या होंगे, उनके लिए मैं पूर्ण समर्पिक इस संस्था के माध्यम से जूड़ना जाता हूँ शीचतरूज मेमोरिल फाउंडेशन की संस्था पक अरुनकुमार शिवास्ता के लिए सकरी रहकर कारे कर रहे हैं, दिव्यांगों को भी मंच प्रदान कर रहे हैं, संस्था के माध्यम से संस्था के संस्था पक अरुनकुमार शिवास्ता के द्वारा किया जा रहा प्रयास बेहस सराहनी कदम है इस दंस्था का लाव लोग बढ़ चड़ कर उठा भी रहे हैं क्रेंडिसीन न्यूज के लिए शाहिन खान की रिपोर्ट